आप सबका श्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल चाया मिस्रम में यह देखिए दो वेस्ट चीजों से बनी हुई टूटी-फूटी यह देखे कितनी प्यारी और कितनी यम्मी लग रहे हैं पास से बिल्कुल दिखा रहे हैं आपको और यह मंचाहे कलर में बना सकते हैं कि लेफे चीज से देखिए काऊं से दो वेस्ट चीज हैं जिसे हम ने फोटी-फूटी बनाई है तो सब्सक्राइब हमने को लहाद देखें, उपर का पार्ट होता है उपर का चिलन रूट है तुप सी वन्हें रहा, तो पहले से ही हम ने छी वीवल के राख लिए अगसा की दिकत नहुंए और इसका रेड़ निकाल दिन धा य पर यह अपन नौर्मल तरह से नहीं बनाएंगे जैसे कि पानी में बोल करके दिखाएंगे और दूसरा जो हम अपनी तरीके से बनाते हैं हम उस तरीकसे से भी बताएंगे कि आपको कि वह कैसी लगता है इससे टाइम जिस तरह से हमस्तुले। इसमें टाइम की बहुँत बहुत बहुत जाना बच्षप होती तो चलिये देखते हैं तो इन सारे एसे हम छोटा-छोटा कट कर लेंगे टीकर तो कट करतेσιं झाक के धूरलते हैं यह ते कि कट करती हैं बेलकुल से में करने चुबंट अब दूसरी बेस्ट इंक्रेडियन जो हम लोग वरात वगरा में जिसे साधी वरात में बनाते हैं गुलाब जामन तो उसकर जो चास्नी बच जाती है मुस्काज इस्तमाल करें ठीक है तो देखिए एक ग्लास चास्नी है जिसको हम आदी इस पतीले में डालेंगे बहुत अब हम क्या करेंगे इसमें देखिए क्या करता है यह देखिए यह हाफ ग्लास पानी है इस चास्नी में हम हाफ ग्लास पानी इसको एड़ करेंगे अब इसको बहुल होने के लिखेंगे और अब हम करेंगे तो ग्लास पानी हम डालेंगे दूसरे पतीले में आप देख रहे लिकर हम दूसरे मैंधर से भी बना रहे जो यूटुब पर आपने बेखी होगी जैसे बनाते हैं तो वो वाल करके बना ता रहे हैं हम अपने तरीके हाफ हम चासनी में एड़ करेंगे और हाफ पानी में बॉयल करके बनाएंगे जैसे कि यूटूब पर दिखाते हैं तो देखते हैं इसमें फर्क क्या होता है चलिए अजस कुछा यह देखे गाइस चासनी में बॉयल आ गया है तो अब हम अपना एक डाल देंगे हिस्सा चासन हमने एक साथ ही इसको बॉयल होने के लिए रखा हुआ है तो चलिए भी डाल दिया है यह देखे गाइस हम आपको टाइम भी दिखाए दे रहा है एक मिनट यह देखे तीन बजकर बद्किस मिनट तो देखते हैं कौन किती जल्दी बनता है कि दोनों को ही हम ऐसे थोड़ा लबाद देंगे कोई प्रॉबर्म नहीं होगा चाहिए चास्मी वाला हो चाहिए वाला हो थीकर दोनों की हम उलट पूलट देंगे तो अब लगवाष लबख हम ने सोच के चला कि 10 मिनट हमको पकाना है इसको तो 10 मिनट बाद मिलते है कि यह रहे गावाहिए चाफ वालिस की टाइट है अब पकने का प्रोस्सलेख फुल लगबग एक ही है तो उस तरह से जो चास्नी में हम पका रहे हैं रहे हैं आप खुछ देख सकते हैं इस चास्नी में पक रहा है तो इसकी ग्रीन जो है जो इसका छिल्कन था था उन्हीं तारश पैरन्स दिखने लगा है और कि छैनिये इसको तो हम अब बरतन पर बिल्कु एफ ऩवार्च कोशचधन 칭ी एक प्लाठ बलकुल कर्छेंध्य आड़ी बार तो फ्लेम को एफ जाये तब हम काम करेंगे यह देखे गाइस पानी हुआ निकल चुका है तो इसको हम फिर से उसी बर्तर में डाल लेंगे इस तरह से और आप हम इसमें से हाफ ग्लास पान वह चास्नी बचाई थी उसको हम इसी में आड़ करेंगे और इसान करेंगे एक बात काईस और बता दे हम आपको हमने यह यह वेस का अग्लास नहीं ना हो तो आप इसको चीनी से भी बना सकते हैं तो यह देखे यह हमारा जो तो पीसेस थे वो लबब दो कटोरी थे तो अगर आप उसने बता बनाना चाहते हैं चीनी से तो हमारा दो कटोरी यह था तर्बूत के शिलके के पीसेस थे और एक कटोरी चीनी आप रख सकते हैं बचे जाएगी तो वह हमें हटा ही देनी है किसी और काम में ले लेना है बट स्सक्राइब ही यह देखे गई इसको अभी सब्सक्राइब टाईम यह ध्यातर प्रफिज के तो अभी इसमें आप जाए बट ये वटियों की सनी में पकते हैं को मौफ कर देते हैं आप अभी इसमें हमें दो से तीन मिनट लग जाएगा देंगे लगबग यह भी पख चुका है यह देखी आप देख सकते हैं तो इसको भी इसकी की फ्लेम को भी हमने आफ कर दिया है कि देंके लगबग हमारा सार्व बन चुका एंगे पहले बनाने वाल कलर दो से तिन पिंट बिलकुल और उसके बाद कुछने करना है और इसको अच्छय से मिस्स कर देंगे बाद में अगर में लगेगा कि क्लर मारा कम है तो अज did skincare अजह स 형प네 कि कम नहीं है धिक है और यह वाला हमारा वहoup है जो हमने बॉयल किया था'M बखड़ लगबख स्म्माइब करना के लिए वह हो कि हाय्मदाइब जीस कि आई कई के देखें के दूसरा ऐसे रेट हां यह हमारा पीला और यह देखें डाइस हमने जो सेकेंड बदाया था जो हमने डार्यक्ट छास्नी में बनाया था उसमें हमें यलो बनाना पुर लोग करें कि आपको ग्रीन कर देखें और आफ तो अच्छी बात है तोड़ा सा अलग कलर दिखना चाहिए तो यह अच्छा है यह देखी क्रीम कितना प्यारा लग रहा है यलो कलर तो चलिए अब इनको हम क्या करेंगे दस मिनट ऐसे ही छोड़ देंगे ऐसे कांटर पर अपना छोड़ देंगे जिससे कि जो कलर है वह हमारा इसके अंदर हो दाये अच्छे से यह देखिए गाइस लग भ़ग 10 मिरट हो चुका है तो इनको आफ माला कलग प्लेट या थाली में निकालेंगे अगर आपके पास धूप अच्छी है तो आप दूप में रख दीजिए और नहीं अगर दूप अच्छी है तो आप फैन में रगती चे पै और उसके बाद हम अगले थाली में यहां पर ऐसे डाल की इसको सुखाय लेंगे ठीक है यह देगे कितना अच्छा कलर आया है देख सकते हैं तो इसी तरह से सारा निकालेंगे यह देखें गाइस रेड और यलो तो दोनों ही इस टाय से बनाए है चलिए चक्ते बताते हैं कि क अच्छा है अब यह दूसरा जो चासनी में वोल किया हुआ है यह दोनों ही बहुत अच्छे है तो आप इसको सूखने के बाद हम मिलते हैं लगवववववव दोनों से यह तरीके से बने हैं सिर्फ इसको जो हमने पानी में बोल करके बनाया था उसको थोड़ासा ठंडा क करके दुबारा चासने में डालने में फरकुआ बादा की दोनों एक ही तरह से हैं चाहिए जैसे आप बनाएं तो रही बहुत अच्छे लगते तो चलिए इनको मिलते हैं सुखाने के बाद यह देखे गाइस बनकर रेडी है हमारी टूटि फूटि वह भी तर्पूच के छिलकों से और यह देखे सूप गया है देखे गाइस हमारे थोड़ा से इससमें बादल बादल है दूप अच्छी से नहीं है इस वज़ा से हमको सारा दिन लग गया सुखाने में बट अगर कि दो से तीन महिने यूज करिए यह देखे हमने कर दिया है और यह आप आइस क्रीम बनाएए या किसी भी चीज में आप डाल के आराम से बनाएए और यह दीजिए खाने को बच्चे बहुत इसको देखकर बहुत जाधा खुस होने वाले हैं तूंकि इतना यम्मी इतना औ हमारी टूटी फूटी यह देखे और किती कलर्फुल है आप इसको मन चाहे कलर में बना के रख सकते हैं आप इसको फ्रीज में रख दीजिए ऐसे बंद करके डिबे में इस तरह से और यह खराब भी नहीं होने वाली तो दो से तीन महिने के लिए आराम से यूज करिए यह